तो दोस्तों, आज December की 21 तारीख है और आज हम बात करने वाले हैं Winter के 10 खूबसूरत फूलों वाले पौधे जिनको हम छोटे पॉट में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं और ये प्लांट पूरे Winter फ्लावर से भरे रहते हैं। तो आइए जानते हैं ये 10 खूबसूरत पौधों के बारे में। तो आज की लिस्ट का पहला बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट ये वर्बीना का है। पूरे Winter छोटे छोटे फ्लावर से यह प्लांट भरा रहता है और इसके फ्लावर देखिए गुच्छों में आते हैं और कितने खूबसूरत इसके फ्लावर दिखते हैं। वर्बीना की जड़ें बहुत गहराई तक नहीं जाती हैं, इसीलिए इसको बहुत बड़े पॉट में ग्रो करने की ज़रूरत नहीं है। यह प्लांट छोटे पॉट में भी आसानी से ग्रो हो जाता है और पूरे Winter फ्लावर से भरा रहता है। वर्बीना को आप एक hanging basket की तरह भी लगा सकते हैं। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट के hanging basket तैयार होते हैं। वर्बीना का प्लांट बहुत सारे कलर वैरायटी में आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। इस प्लांट के प्राइस की बात करें तो यह प्लांट बीस तीस रुपये में नर्सरी पर मिल जाता है। इस प्लांट को आप फुल सनलाइट में रखें और Winter में वाटरिंग बहुत ही कम दें। Winter में छोटे पॉट में ग्रो होने वाली लिस्ट का दूसरा खूबसूरत प्लांट यह डाईएंथस का है। डाईएंथस एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है और इस प्लांट के भी आपको बहुत सारे कलर वैरायटी नर्सरी पर मिल जाएंगे। प्लांट प्राइस की बात करें तो बीस तीस रुपये में यह प्लांट नर्सरी पर मिल जाता है। इस प्लांट के भी रूट बहुत गहराई तक नहीं जाते हैं, इसीलिए इसे आप छोटे पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। डाईएंथस भी एक फुल सनलाइट का पौधा है। इस प्लांट को आप लगभग पाँच छः घंटे की धूप दिखाइए तो यह बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करेगा। डायंथस प्लांट में जो फ्लावर सूख जाएं उनको कट करके आप हटाते रहें, इससे प्लांट में बहुत सारे ब्रांच आएगी और बहुत सारे बड बनेंगे। डायंथस को बहुत फर्टिलाइज़र भी देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस आप महीने में इसे एक बार फर्टिलाइज़र दे दें तो यह लगातार फ्लावरिंग करता रहता है। छोटे पॉट में ग्रो होने वाली लिस्ट का तीसरा बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह कैलेंडुला का है। कैलेंडुला देखिए मैरीगोल्ड की तरह दिखने वाला प्लांट है। इसे भी आप छोटे पॉट में ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आप आठ इंच या दस इंच का पॉट लें तो वह बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करेगा। ये मैंने छः इंच के पॉट में इसे ग्रो किया है और देखिए इस पे बड भी आ रही हैं और बहुत सारे बड साइड में बन भी रहे हैं। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप बहुत ही आसानी से अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। कैलेंडुला में पत्तियां बहुत सारी होती हैं, लेकिन जितनी पत्तियां होती हैं उतनी अधिक इसमें फ्लावर भी आते हैं। यह प्लांट कुछ समय बाद पूरा फूलों से भर जाता है। बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप बीज से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को मैंने बीज से ही ग्रो किया है। आप इसको बीज को कलेक्ट करके रख लें। सितंबर अक्टूबर में आप इसके बीज को ग्रो कर लें तो यह इस तरह से बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग करना इस समय शुरू कर देगा। आज की लिस्ट का चौथा बहुत ही खूबसूरत प्लांट यह कार्नेशन का है। कार्नेशन एक डायंथस फैमिली का फ्लावर है। कार्नेशन के फ्लावर भी कई रंगों में आते हैं और यह प्लांट भी Puri Sardi फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट को भी आप चार पाँच घंटे की सनलाइट में रखें। यह एक सीजनल प्लांट है और नर्सरी पर यह प्लांट लगभग साठ रुपये में मिल जाएगा। इस प्लांट की हाइट देखिए बहुत ही छोटी होती है, इसीलिए इस प्लांट को बहुत बड़े पॉट में ग्रो करने की ज़रूरत नहीं है। छः इंच के पॉट में भी यह प्लांट आसानी से ग्रो हो जाता है और बहुत सारी फ्लावरिंग देता रहता है। इसमें अभी बडिंग शुरू हुई है, कुछ दिन में ही प्लांट पूरा फ्लावर से भर जाएगा। तो यह बहुत ही खूबसूरत प्लांट को आप छोटे पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। पांचवा खूबसूरत प्लांट या गजानिया का है। गजानिया एक बहुत ही हार्डी प्लांट होता है और यह प्लांट पूरी सर्दी फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट में बहुत सारे साइड से प्लांट निकलते रहते हैं, इसीलिए यह प्लांट फूलों से पूरा भर जाता है। इस प्लांट को आप फुल सनलाइट में रखें। गजानिया की बहुत सारी कलर वैरायटी आपको नर्सरी पर मिल जाएगी और यह प्लांट बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग लगातार करता रहता है। इसके फूल शाम को अपने आप बंद हो जाते हैं और सुबह होने पर इसके फूल दोबारा खिल जाते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह परमानेंट प्लांट आपके पास सालों साल बना रहेगा। इस प्लांट को थोड़ी सी केयरिंग से आप समर में भी बचा कर रख सकते हैं। नर्सरी पर यह प्लांट लगभग तीस रुपये में आपको मिल जाएगा। तो इस बहुत ही खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। छोटे पॉट में ग्रो होने वाली लिस्ट का छठा बहुत ही खूबसूरत प्लांट या पैंजी का है। पैंजी एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है। इस प्लांट को बटरफ्लाई प्लांट भी कहते हैं। इस प्लांट की हाइट देखिए, हाइट इसकी बहुत ऊंचाई तक नहीं जाती है और इसकी रूट भी बहुत गहराई तक नहीं जाती है, इसीलिए इस प्लांट को आप छोटे पॉट में भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं और इस प्लांट पर पिंचिंग करके आप ढेर सारे फ्लावर ले सकते हैं। इस प्लांट के फ्लावर भी आपको नर्सरी पर कई रंगों में मिल जाएंगे। अभी मेरे पास केवल दो ही कलर के इसके फ्लावर हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट पॉट में लगातार फ्लावरिंग करता रहता है। इस प्लांट को आप hanging basket में भी लगा सकते हैं। बहुत खूबसूरत इस प्लांट को आप अपनी लिस्ट में ज़रूर शामिल करें। छोटे पॉट में ग्रो होने वाली लिस्ट का सातवां बहुत ही खूबसूरत प्लांट या गुलदाउदी का है। गुलदाउदी की दो वैरायटी आती है, एक लॉन्ग वैरायटी और एक डॉर्फ वैरायटी। ये जो आप देख रहे हैं ये गुलदाउदी की डॉर्फ वैरायटी है। इसे आप छोटे-छोटे पॉट में या hanging basket में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट की हाइट देखिए, हाइट इसकी बहुत ऊंचाई तक नहीं जाती है, इसीलिए इस प्लांट को आप छोटे पॉट में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। गुलदाउदी की और बहुत सारी वैरायटी आती है जिसे आप बड़े पॉट में ही ग्रो करें। केवल ये इसकी डॉर्फ वैरायटी है जिसे आप छोटे पॉट में ग्रो करें। इस प्लांट को आप फुल सनलाइट में रखें। एक बार इस प्लांट पर फ्लावर आ जाते हैं तो महीनों तक इस प्लांट पर फ्लावर लगे रहते हैं। तो बहुत ही खूबसूरत इस प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। सर्दियों में छोटे पॉट में ग्रो होने वाली लिस्ट का आठवां बेहद ही खूबसूरत प्लांट या कलंचू या कलंकोई का है। कलंचू एक बेहद ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है और यह एक सकुलेंट वैरायटी का प्लांट है। इस प्लांट के फ्लावर कई रंगों में नर्सरी पर मिल जाते हैं। इस प्लांट के फ्लावर भी देखिए छोटे-छोटे और गुच्छों में आते हैं और कई दिनों तक इसके भी फ्लावर इस प्लांट पर बने रहते हैं। तो इस बहुत ही खूबसूरत प्लांट को आप नर्सरी से लाकर इस समय गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इस प्लांट की cutting भी आसानी से ग्रो हो जाती है। इस प्लांट की हाइट भी बहुत ज़्यादा नहीं जाती है। मैंने ये ढेर सारे cutting से प्लांट तैयार किए थे और सबको मैंने छः सात इंच के पॉट में ग्रो किया है। कलंचो को आप फुल सनलाइट में रखें, ओवर वाटरिंग प्लांट पर ना होने दें और साथ ही साथ इस प्लांट पर महीने में एक बार इंसेक्टिसाइड का स्प्रे ज़रूर करें। सूखे हुए फ्लावर को प्लांट से हटाते रहें तो इस प्लांट पर बहुत सारी बडिंग आती रहेगी। सर्दियों में यह प्लांट थोड़ा कॉस्टली नर्सरी पर मिलता है। इस प्लांट की प्राइस लगभग दो सौ तीन सौ रुपये तक रहती है। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। लिस्ट का नवा और छोटे पॉट में ग्रो होने वाली सर्दियों का बहुत ही खूबसूरत प्लांट या पोइंसेटिया का है। पोइंसेटिया एक परमानेंट प्लांट है और यह गार्डन में आपके पास हमेशा बना रहेगा। बस इस प्लांट को समर में केयरिंग करनी पड़ेगी। इस समय Winter में यह प्लांट फ्लावरिंग भी करता है और इसके देखिए ऊपर के जो फ्लावर आते हैं वो इस रेड कलर के लीफ से निकलते हैं। ये रेड कलर के लीफ जैसे जो दिखते हैं ये लीफ नहीं होते हैं, ये ब्रेक्ट होते हैं। इन्हीं से ये खूबसूरत प्लांट के फ्लावर निकलते हैं। फ्लावर से ज़्यादा खूबसूरत तो इसके ये रेड कलर देते हैं। समर में यह प्लांट रेड कलर की लीफ नहीं दिखाई देता है, तो यह खूबसूरत प्लांट Winter में थोड़ा कॉस्टली मिलता है नर्सरी पर। इस प्लांट की प्राइस लगभग दो सौ तीन सौ रुपये तक होती है। इस प्लांट को डायरेक्ट सनलाइट में ना रखें, इनडायरेक्ट ब्राइट लाइट में रखें, तभी इसकी खूबसूरती बनी रहेगी। प्लांट पर ओवर वाटरिंग ना करें तो यह प्लांट लगातार आपके पास बना रहेगा। पोइंसेटिया प्लांट की cutting भी आसानी से लग जाती है, तो इस प्लांट को आप cutting से एक प्लांट से कई प्लांट तैयार कर सकते हैं। सर्दियों में छोटे पॉट में ग्रो होने वाली आज की लिस्ट का दसवां और अंतिम खूबसूरत प्लांट यह पिटूनिया का है। पिटूनिया एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है, पूरे Winter या फूलों से भरा रहता है। पिटूनिया एक बेस्ट hanging basket plant है। इसे उगाना और केयरिंग इसकी बहुत ही आसान होती है। पिटूनिया को आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट पर पिंचिंग के द्वारा आप बहुत सारे फ्लावर ले सकते हैं। फ्लावर ड्राई होने पर प्लांट के फ्लावर को आप कट करके हटाते रहें। यह बहुत ही खूबसूरत प्लांट लगातार गार्डन में फ्लावरिंग करता रहता है। नर्सरी पर इसके बहुत सारी कलर वैरायटी आपको मिल जाएगी। नर्सरी पर इस प्लांट की प्राइस लगभग बीस तीस रुपये रहती है। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप ला करके अपने गार्डन में ज़रूर शामिल करें। इस प्लांट को बहुत गहरा पॉट नहीं चाहिए, लेकिन ऐसा पॉट लें जिसकी चौड़ाई ज़्यादा रहे, जिससे इस प्लांट पर फ्लावरिंग बहुत अधिक होगी। तो दोस्तों, उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा।
अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।